हाय फ्रेंड्स तो सबको स्वागत है एकदम नए वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ यामाहा का एरोक्स 155 जो कि एक मैक्सी स्कूटर है। मैक्सी स्कूटर मतलब अभी टूरिंग बाइक्स के अलावा मतलब ये स्कूटीज यूज़ करते हैं फॉरेन में ज़्यादातर। तो यहाँ देखें तो एरोक्स वन एरोक्स करके ही लिखा है और यहाँ नंबर प्लेट लगाने के लिए जगह है और यामाहा का लोगो भी है ऊपर की तरफ। और इसका जो हेडलाइट है उसका लुक काफ़ी अच्छा है, फुल एलईडी है इसका हेडलाइट और डीआरएल्स भी है। इसका फ्रंट का लुक मुझे काफ़ी अच्छा लगा, एकदम एक बाइक के डिज़ाइन का है। और इसमें हमें और भी कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, एक ब्लैक है और वाइट और ऑरेंज है, ऐसे काफ़ी कलर्स है। और यहाँ देखें एकदम एक छोटा सा एक विंडशील्ड की तरह है, मतलब ज़्यादा यूज़फुल नहीं है फिर भी ठीक है। और इसका जो फ्रंट टायर है वो वन टेन एटी फोर्टीन है और इसका आगे का जो डिस्क ब्रेक है वो टू थर्टी एम एम का है। और इसके इंडिकेटर्स जो है वो मतलब यहाँ नीचे के तरफ दिया गया है, तो मतलब जल्दी टूटने के चांसेस नहीं है। और यहाँ देखें तो यहाँ आगे के तरफ इसका पेट्रोल टैंक आता है जो कि 5.5 लीटर्स का है और इसका जो माइलेज है वो अप्रॉक्सीमेटली 40 टू 50 है। देखिए ऐसा ओपन करते हैं ये, और 40 टू 50 तो काफ़ी एक अच्छा माइलेज है ऐसे 155 सीसी के स्कूटर के लिए। लेकिन ये थोड़ा सा प्लास्टिक ही मतलब जल्दी टूट सकता है वो वाला जो लिड है पेट्रोल टैंक का। और यहाँ देखें ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन है और नीचे गाड़ी स्टार्ट करने का बटन है। और इस तरफ इंडिकेटर का स्विच है, हेडलाइट है। और ये मेन्यू जो है इसका जो स्पीडोमीटर है वहाँ के सेटिंग्स करने के लिए है। और इसमें हमें ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप सिस्टम है, side stand engine cut off है और इसमें हमें सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा। और इसमें हमें जो है यामाहा का ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिलेगा, जिससे कि आप इसका माइलेज पता कर सकते हैं और गाड़ी का लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं। और यहाँ देखें तो फ्यूल लिड खोलने का बटन है और सीट खोलने का है। और की भी एक नॉर्मल सा ही एक की है। और इसका जो वेट है सिर्फ 126 के जी है, जो कि मतलब काफ़ी लाइट वेट है, उतना वेट पता ही नहीं चलेगा। और यहाँ जो मोबाइल कनेक्टिविटी है उसके बारे में लिखा गया है। मतलब इसका जो फ्रंट का सीट है वो एकदम काफ़ी मस्त है। और यहाँ भी एरोक्स करके लिखा है, काफ़ी सारे जगहों पे इसका नाम लिखा है। और एक छोटा सा मतलब छोटा सा मतलब एक फुटबोर्ड है।
और इसका जो राइडर सीट है वो काफ़ी कंफर्टेबल है और इसका जो सैडल हाइट है वो सिर्फ 790 mm है, तो ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। जो पिलियन सीट है वो थोड़ा सा छोटा है, लेकिन जो फुटरेस्ट है वो सब काफ़ी एकदम कंफर्टेबल पोजीशन पे रखा गया है। तो अभी हम इसका सीट खोलेंगे। तो ये जो सीट का जो स्टोरेज है वो इंडिया में सबसे बड़ा है ये स्कूटर में, जो कि 23 या 24 लीटर्स का है। एक फुल फेस हेलमेट इसमें आराम से आ जाएगा, ऐसा कुछ है यहाँ का भी। और इसका जो व्हील बेस है वो 1350 mm है और जो हाइट है वो 1150 mm है और लेंथ 1980 mm है। और इसका जो इंजन पावर है वो 155 सीसी का है, 15 पीएस पावर और 13.9 न्यूटन मीटर टॉर्क है। और पीछे देखें तो हमें ड्यूअल शॉक ऑब्जर्वर्स मिलेगा जो कि लेफ्ट और राइट साइड में है। और इसमें जो है R one five V four का सेम इंजन लगा है, लेकिन आप ये नहीं सोचना कि आर वन फाइव के उतना ही मतलब पावर और पुल मिलेगा, मतलब काफ़ी एकदम अलग तरह सेट किया गया है। सिर्फ engine one fifty five same C C का है। और यहाँ देखें तो मोबाइल लगाने के लिए हाँ, इसे प्रेस करने से यहाँ थोड़ा जगह है। यहाँ अंदर की तरफ यूएसबी पोर्ट है, आप चाहिए तो फ़ोन चार्ज कर सकते हैं यहाँ। और इसका जो फ्रंट का जो सस्पेंशन है वो 26 mm का टेलीस्कोपिक है। और देखिए यहाँ के तरफ आता है ये फुटरेस्ट, जो कि मतलब काफ़ी एकदम अच्छी नीटली डिज़ाइन किया गया है एकदम अंदर के तरफ। और पीछे मतलब हैंडल बार वैसा कुछ ज़्यादातर नहीं है। और इसका जो सर्विस है वो फर्स्ट सर्विस सेवन फिफ्टी किलोमीटर्स पे है, बाकी सर्विस थाउजेंड फाइव हंड्रेड या टू थाउजेंड किलोमीटर पे है। और फर्स्ट थ्री सर्विसेज जो है वो फ्री है और बाकी के सर्विसेज का cost around one thousand five hundred वैसा होगा। और इंडिकेटर्स जो है वो हेलोजन है, लेकिन ब्रेक लाइट इसका एलईडी है। मतलब इसमें ज़्यादातर एक बाइक के लुक्स है, मतलब बाइक ही है लेकिन थोड़ा ऑटोमेटिक की तरह है। और इसका जो प्राइस है हैदराबाद में ऑन रोड वो one lakh fifty thousand fifty seven thousand है ये स्पेसिफिक कलर का। और कलर में भी ज़्यादा प्राइस का वेरिएशन नहीं है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब और बेल बटन भी क्लिक कीजिए। तो मिलता है अगले वीडियो में, टिल then good bye.
Heart is filled with doubt. When the light is covered by clouds.